लाडली बहना यूजना से महिलाओं की जिंदगी में अब सकरात्मक बदलावाए है। लाडली बहना यूजना का लाब लेकर महिलाओं खुश हैं और अपने प्यारे भाईया शिवराज सिंग चुहान का धनिवाद दे रही है। देखे रिपोर्ट सियम शिवराज की लाडली बहना यूजना ने महिलाओं की जिंदगी बदल दी है। महिलाओं सशक्त बन रही हैं और अब उन्हें पैसू के लिए पती और बेटू के सामने हाथ फैलाने नहीं पर रहे। उनकी खातू में हर महिने एक हजार रुपे पहुच रहे हैं जिससे उनकी खुशी का ठिकाना नहीं है। वो प्रदेश के मुख्या शिवराज की तारीफों में कसीदे कर रही हैं। जो शिवराज जी चौहान ने हमारी मदद करे हैं। हमारे लिए जो एक हजार रुपे पहुचाया जा रहा है। उसमें हमारी बहुत सी जरूरते पूरी हो रही है। हमारे बच्चों के काम आ रहा है। मैं उनका बहुत-बहुत धन्यवाद करते हैं। जो शिवराज चौहान जी का हम धन्यवाद करना चाहते हैं। उन्होंने लाड़ी बहना जो योजना लाई है। हमारे लिए बहुत अच्छी योजना है। वह एक हजार रुपे हमारे लिए एक हजार जो कहना चीए जरूरत के बराबर हो गया है। प्रातना करते हैं, दूआ करते हैं कि वह पांची बार फिर से मंत्री बने। कई बार पती बहार रहते हैं, तो महिलाओं को एक एक रुपे के लिए मौताज होना पड़ता था। घर चलाना तक मुश्किल होता था। लेकिन लाले बहना युजना कलाब मिल्ले से रोज मर्रा के खचे के लिए इन महिलाओं को किसी के सामने हाथ नहीं फैलाने पड़ते। बारा महिने में बारा हजार रुपे आएंगे, तो कम से कम खच चलानी में आसानी होगी। ये महिलाओं काफी खुश हैं और अपने मामा को धन्यवाद दे रही है। हमको एक हजार रुपे महने से देखे, याने हमारे दुख सुख में भौती आने काम आ रहे हैं। हमारे कोई आने कमाने वाले अभी आने बैठे घर में, इस्तिती बहुत गंबीर है। लेकिन हम हमारे बैठे को एक हजार में अभी पढ़ाई, लिखाई, घर के काम सारे, याने बहुत से मदद मिल रही है। अपने पती से कभी कभी 100-200 रूपे मांगने में इतना वह होती थी, कि मुझे बहुत दर्द होता था, दुख होता था। आज सगा भाई भी अपनी बहन के लिए इतना नहीं कर पाता है, जितना इनोंने हमारे लिए सोचा है। हमारे लिए नहीं हमारी मा के लिए, हमारी बेटियों के लिए, वो आज इतना अच्छा कर रहे हैं कि मैं बिल्कुल उनको एक भगवान से भी कम नहीं समझती, वो हमारे लिए भगवान समान हैं, इसलिए मैं उनका बहुत धन्यवाद दूँगी. महिलाओं को आत्म निर्भर और सशक्त बनाने में लाली बहना युजना बड़ी भोमे का निभा रही है, इस युजना के जरिये महिलाओं के खाते में पैसे आ रही है, जिनका इस्तिमाल बच्चों की सिहत और सिक्षा के लिए किया जा रहा है, जिससे प्रदीश और बेहतर स प्राप्यों